सो हे गाइज दिसी तरुन सैनी एंड वेलकम अगेंट टू पीटीएस केड एक्सपर्ट आज हम बात करने वाले हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग क्या प्लैन किस तरीके से बना सकते हैं कॉलम लेयाओट पांडेशन लेयाओट किस तरीके से आप बना सकते हैं डोर विंडो ड प्रेस्टिंग वीडियो आपको फ्यूचर में भी मिलती रहें इसी के साथ अगर आप हमारी लाइव ट्रेंटिंग से जूड़ना चाहते हैं तो आप प्लीकेशन और वहां से किसी भी कॉर्स के लिए इन्रॉल कर सकते हैं लाइब बैसी अभी ओन गॉइंग है तो आप चे कि हम सबसे पहरे क्या देखते हैं जो कोलम ले आउट होता है मारा किस तरीके का होता है फुटिंग लेओ लैओ इस तरीके से कोलम प्लेस करेंगे जो की कोलम का साइज आपका रहेगा 9 इंच वड वन फीट 3 इंच ठीक के 15 इंच 5 इंच का टो उसके हमने फूटिंग मेंश से 16 फिट का है तो वहां पर हमने column का size heavy रखा है column का face उसी तरफ किया जिसाइड span ज़ादा है तो वह load bear कर लेगा आपका चिक है 4 फिट बाइ 4 फिट का आपका footing space रहेगा उसके बाद आपका column इस तरह के से stand कर जाएगा यहां पर column का हमने proper mention किया हुआ है कि किस तरह के से column आएंगे इसके बाद हम यहां पर tie beam की बात करें तो proper tie beam आपको provide करना पड़ेगा multi story building के लिए अगर आप provide कर रहे है तो हमने tie beam यहां पर RCC PCC provide करके इस तरह के से tie beam mention कर दिया है proper जहां जहां पर wall आ रही है वहां पर हमने tie beam mention किया इस तरह के से ठीक है water tank अगर हमारा आ रहे है down में तो वह भी हमने show किया है tie beam 123 आपको numbering करना पड़ता है same tie beam आ रहे है तो आप same ही number रख सकते हैं grid का आपको हमेशा यूज करना है otherwise आप other floor पे जाके information में error आ जाएगा alignment नहीं हो पाता है बिना grid के और बिन column का भी naming नहीं पता चल पाता है बिना grid के ठीक है ground floor की हम बात करें तो कुछ planning इस तरीके की रहेगी आपका staircase आ गया जो की staircase आपका 7 feet 3 इंच का रहेगा इसके अलावा आपका width रहेगा staircase का वह आपका 9 feet 9 इंच का रहेगा riser आपका 77 इंच का रहेगा और tread आपका 9 इंच का रखा है क्योंकि space यहाँ पे कम है हमें height ज़्यादा अचीव करने तो उसके according यह pattern रखा गया है ठीक है यहाँ पर हमारा kitchen आ गया kitchen का window हमने mention किया हुआ है kitchen का window का जो seal होता है वो 3-3.5 feet तक रहता है kitchen का जो seal रहेगा window का वो हमेशा अलग रहता है बाकी windows से lintel always match करेंगे बट आपका जो seal रहेगा वो अलग रहेगा ठीक है उपर का जो balcony आ रहा है वो हमने mention किया हुआ है इस तरीके से जो कि आपका upper floor पे भी same planning होगा same columns रहेंगे आपके same proper इस तरीके से mention कर सकते है अपर floor से और जो आपके lower floor रहेंगे उनके waste water pipe, soil water pipe इस तरीके से कुछ उतारे जाते हैं ताकि हर एक level पे same alignment में वो pipes रहें और direct manhole में उनको connect हम करवा सके same ऐसे ही जब आप beam की बात करते है तो आप door beam provide करेंगे जो आपकी planning ती जहां जहां पर doors आ रहे हैं विंडोह आ रहे हैं हर जगे आपको door beam provide करना पड़ता है इस तरीके से जो की आप उपर brick लगाएंगे जब door के panel के उपर brick जब आप लगाएंगे frame के उपर तो इस beam के उप उसके बाद रेंफोर्स्मेंट की कि बात करें तो रेंफोर्समेंट से प्रोवाइड कर सकते हैं रहे उनके उपर तो अमरा रेंफोर्समेंट आएगा ही slab के अंदर भी हम इस तरीके से mention करते हैं, top extra जो rebar रहेगा, वो 12 डाया का रहेगा, 12 बारा इंच के gap पे रहेगा, ठीक है, center to center, same ऐसे ही जो particular जो primary बार रहेगा, reinforcement, वो आपका 10 mm डाया रहेगा, change के gap to center to center रहेगा, सभी आप देख पारे कि ये जो beam हमारे पास आ रहे हैं, वो B1 है, B1 है, B1 है, B1 है, बट एक beam जो आपका center में आ रहा है, वो B4 है, ये beam center में क्यों आ रहा है, अगर आप इसका section देखते हैं, section cut करते हैं, तो ये जो beam है, वो slab में flat beam रहेगा, जिसके अंदर आपका जो rebar होगा वो heavy डल सकता है, ताकि हमें जो hull रहेगा, उसके अंदर beam ना दिखे, जो लटक रहेगा, वो नहीं दिखे, तो हम slab के अंदर ही beam provide करते हैं, उसे flat beam हम बोल सकते हैं, जिस beam में सरिया थोड़े कम आ रहे हैं, या फिर आपका size से में beam का, but rebar जो है, वो कम जादा हो रहा है, त beam सबको हमने mention किया, beam one के नाम से, तो कि जाकि wall के अंदर plaster के साथ cover हो जाए, अगर hole के अंदर beam आते तो वो अलग से दिखते हैं, तो हमने flat beam provide किये हुए, तो इस तरीके से आप proper कर सकते हैं, gap आपको proper mention करना होता है, balcony में कितना beam आ रहा है, हर तरीके से आपको mention करना होता है, यहाँ पर हम बात करते है, electrical layout की, तो electrical layout में क्या होता है, जो आपका ceiling plan रहेगा, electrical layout का, वो कुछ इस तरीके से रहता है, जहाँ पर आपको fan का arrangement दिखाना होता है, lighting का arrangement दिखाना होता है, अगर ceiling plan की बात करते हैं, तब आपको सिर्फ fans, light और जो भी आपने extra equipment लगाने है, electrical features ल आपने लगाए है, उनका wall पर connection switches, उनके बारे में हम बात करते हैं, जिस तरफ आपको switch लेकर जाना है, उस तरफ आपको एक arrow दिखाना होता है, आपको spline की help से भी connect दिखा सकते हैं, lighting का जो space है, वो always equal होना चाहिए, center to center भी और wall से भी proper equal gap पर होना चाहिए, चारो तरफ, आ वहाँ पर भी उसका connection होना चाहिए, proper switches होने चाहिए, अगर आप plumbing layout की बात करते हैं, तो plumbing layout में क्या होता है, यहाँ पर आप RWP देख पा रहे हैं, तो RWP का मितलब है rainwater pipe, जो कि आपका ऊपर से आएगा rainwater pipe terrace से, जब terrace पे आप जाते तो वहाँ पे आपको खुरा मिलेगा, ज जो की rainwater outlet होता है, जहां से आपका rainwater उस pipe के थुरू नीचे आएगा, सेम ऐसे ही अगर आप WC toilets की बात करें, तो वहाँ पे soil water pipe और waste water pipe होता है, जो की WC और washvation से connect होते हैं, उसके बाद जो भी उन में waste होता है, वो सब manhole में चला जाता है, proper, तो इस तरीके से में pipes का arrangement भी द AC का हमें plug देना है, TV के plugs देने है, जो आपका common plug होते हैं, single plug देना है, bed के पास भी आपको कोई connection चाहिए, तो आप इस तरीके से proper mention कर सकते हैं, आपको requirement पता हो निची ये client की, उसी के according आप ये सब design कर पाएंगे, बैल आपको कहां लगाना है, MCB का portion कहां पे आपको provide करना है AC के connection आपको 9 feet पे देने है, 8 feet पे देने है, provide करना है सिर्फ AC के लिए, ताकि हमें wire ना दिखे, जितना pass होगा AC के connection, wires हमें नहीं दिखेंगे हमारे hall में या फिर rooms में, सेम ऐसे staircase के पास भी आपको switches चाहिए, जो कि आपके reversible होते हैं, उस तरीके से आप ये use कर सकते हैं, kitchen में अगर हम बात करें, तो geezer के लिए हमें switch चाहिए, RO के लिए हमें switch चाहिए, तो आप इस तरीके से switch provide कर सकते हैं, जो lighting के common switch होगे, वो रहते ही है, हमारे पास exhaust fan के लिए connection चाहिए, तो वो बोल पे another height पे होते हैं, हमारे पास जो plug होगे सिर्फ, इसके बाद हम first floor working plan की बात क अगर हम कहां पे आपको place करना है, dimension के according pro पर आपको mention करना है, balcony अगर provide किया, तो आप balcony दिखा सकते हैं, अगर आप ground floor पर हैं, और आप balcony शो कर रहे हैं, तो आपको dotted में show करना होगा, balcony का portion, अगर आप first floor पर हैं, फिर balcony show कर रहे हैं, तो उस condition में आपका solid रहेगा portion जो आपका balcony नहीं कर रहेगा जो भी आपकी हाइट से अवह होता है उस पोस्चन को हम डोटिड में शो करते हैं अधरवाइस सभी हमें चाहीं डोर के साथ तो आपको 8 फिट छेंज का डोर रखना पड़ेगा अगर वेंटिलेटर नहीं चाहिए तो आप 8 फिट में भी अज्जेस्ट कर सकते हैं डोर को टोइलेट के डोर आप 9 फिट से 3 फिट भी रख सकते हैं इसके लावा वेंटिलेटर प्रोवाइड करते हैं तो सेम वही पोर्शन है साड़े 8 फिट का आपको हाइट प्रोवाइड करना पड़ेगा अगर आप कहीं पे double panel डोर लगाते हैं जैसे कि आप main entry पर देखते हैं एक आपका wooden डोर रहता है एक आपका wooden में ही wire mesh का डोर होता है जो कि आपकी जाली लगी होती है डोर जो लगा होता है automatically उसको close कर देता है तो जाली वाले अगर डोर आपको लगाने है आपके पैनल के सा तो आपको double panel का आपको डोर लगाना पड़ेगा तब ही वो प्रोवाइड कर पाएंगे framing के स्तुरू ठीक है सेम ऐसे ही अगर हम sliding door की बात करें तो sliding door का भी आपको portion proper दिखाना होता है sliding door हमने यहां पर यूज किया है bedroom के अंदर जो terrace जाएगा balcony में जाएगा तो एक तरफ से हमारा fix रहेगा और एक तरफ sliding door रहेगा जो कि आपका UPVC का भी होता है UPVC के door market में easily available है और हर एक size में available भी हो जाते है ठीक है इसकी बाद अगर हम बात करें तो sil की बात करते है sil level क्या होता है window का sil level mainly windows का ही होता है ventilators का ही होता है तो अगर आप proper बनाना चाहते है तो आपको जो lintel level होगा वो art fit ही रखना पड़ेगा क्यूंकि हमारे door proper art fit के है और lintel beam में भी issue ना आ है तो इसलिए भी हम same lintel level रखते है बट अगर आप sil level change करना चाहें तो उस condition में sil level कहां change होते है अगर आपका slab आ रहा है जैसे kitchen में slab आ रहा है जो sil का standard होता है वो 1500 mm यानि की आड़े 3 feet रखते हैं सिल जो होता है हमारा 1200 तक रखते हैं तो आप kitchen के अंदर हमेशा sil change रहेगा क्यूंकि हमारी वहां पर slab आता है और ऐसे ही आप ventilator देखिए सभी का lintel से मैं मैं आपको चेक करके भी बता देता हूं देखिए यहां पर जो black line आ रही है लिंटल आपका हाइट पर हमें अलग से mention करना होता है कि आपका जो वेंटिलेटर का सील है पांच फिट है पांच फिट ऊपर लगेगा हमारा सील और तीन फिट का हमारा वेंटिलेटर है तो वह 8 फिट की हाइट अचीव कर जाएगा ताकि लेंटर लेवल सेम प्रोवाइड कर पाएं ठीक सब्सक्राइब्न करने का तरीका क्या रहेगा अँगर अगैंजें करना होगा आपको बीम पर करने के अपको वहां ने कमक्या है उस तरीके से disenforcement किया है तो हर एक beam का जो size है वो अलग-अलग हो सकता है condition के according 12 mm का सरीय आपको use करना है 10 mm का आपको rebar use करना है तो वो सब आप कर सकते हैं जो भी आपका ring रहेगा 8 inch का column के अंदर या फिर beam के अंदर वो 6 inch रहे तो ज़्यादा better है load ज़्यादा bear कर पाएगा फिर उस condition में कहीं पर आपको sunken slab provide करना है तो आप sunken slab provide कर सकते हैं sunken slab toilets के अंदर provide किया जाता है pipe की arrangement के लिए तो उस तरीके से आप ये use कर सकते है sunken slab का electrical layout की बात करें तो same pro पर वही electrical layout है कहां से वोल से हमने 3.5 fit का gap रखा उसके बाद lighting का impact रखा एक वोल से हमने 1.5 fit का gap रखा फिर lights हमने लगा दिया fan का जो center है वो 6.5 fit है तो fan का center भी हमने इस तरीके से proper रखा है दोनों तरफ से आपको mention करना होता है इसके बाद हम बात करते हैं अगर आपको चारजर के लिए या फिर अलएक से किसी परपस के लिए बैड के पास भी आपको चाहिए तो आप बता सकते हैं क्लाइंट ने जो आपको बताया उसके अकोडिंग आपको plan बना कर देना पड़ेगा उसके बाद हम बात करते हैं plumbing layout में क्या होता है एक तो आपके जो waste water pipe soil water pipe rain water pipe होते हैं उनका में mention करना होता है अगर कहीं पर balcony आ रही है तो हमें slope भी provide करना होता है कि जो balcony का water रहेगा बारिस के टाइम में rainy season के टाइम पे तो rwp की through इस तरफ slope रहेगा पूरे balcony का तो rw के through नीचे आ जाएगा पानी और उसके तरू आपका man hole के through sewer में चला जाएगा सेम ऐसे ही दोनों तरफ आपने slope provide किया है तो आप इस तरीके से भी connection दे सकते हैं जो कि आपका wwp जो wastewater pipe उसके अंदर चला जाएगा ठीक है अगर कहीं पर आपको AC layout प्रोवाइड करना पड़े कि AC कहां कहां पर लगाने आपको किस तरीके से लगाने वह भी आप provide कर सकते हैं जो outdoor unit होगा वह आपका wall के बहार आएगा indoor unit आपका bedroom के अंदर जो आ रहा है उसका सिर्फ एक pipe का connection drill के through hole करके आप लेकर जा सकते हैं AC के लिए अलग से आपको बिल्कुल switch provide करना पड़ेगा AC की height पर ताकि wiring ना दिखे जो मैंने पहले भी बताया है सेम ऐसे आप process यूज कर सकते हैं AC आपका hall में भी आ रहा है तो वहां भी आप इसी तरीके का content यूज कर सकते हैं सेम ऐसे ही सभी plans है आपका जो भी एक floor होता है उसी का same typical floor होता है तो उसके according ही सारी detail हम provide कियते हैं इसके बाद हम बात करते हैं elevation की तो elevation आपका जो stilt floor है आपका पूरा रहेगा road level से आपका stilt floor है आपका 9 feet पे है ताकि car आपकी park होसके उसके बाद आपका ground floor से above level है वो आपका इस तरीके से कुछ mention करना होता है जो कि आपका level रहेगा 3 feet plus रहेगा यह जो आपका plus level है यह किसक आपको दिख रहा है बालकनी में आपको जो wall दिख रहा है आपके room का वो जो आपका wall है वो आपका रहेगा minus 3 सेम ऐसे ही आपने mention किया हुआ कि HPL board कहां पर आ रहा है simply market में available होते हैं HPL board आप दिखा सकते हैं HPL sheet आप दिखा सकते हैं उसके बाद सेम आपका another balcony आ जाएगा another level जाएगा level आपने दिखाएगा plus 2 feet 6 inches जो कि आपका सिर्फ इस से 6 feet 6 inch अंदर रहेगा यह जो आपका portion ने चेंच ऊपर रहेगा तो plus minus का work आपको समझना होगा कि किस तरीके से आप कर सकते हैं अगर हम इसका section cut करते हैं तो कुछ इस तरीके से दिखेगा एक portion आपका change अंदर से मैंसे ही आप अपर फ्लॉर पर अगर जाते हैं तो टरेस पर जब आप जाएंगे top floor पर या फिर टरेस पर जाते हैं तो वहां पर देखें 4 feet 4 feet का आपका elevation है जो कि आपकी वोल से है वोल से जो elevation रहेगा फोर फिट रहेगा जो कि आपकी अलग-अलग seat या वोल के design से हैं यह आपका ramp का slope हो गया, 1.5 feet का आपका ramp रहेगा, FGL level से आपका gate है वो आपका 1.5 feet उपर रहेगा, और door का size है वो 6 feet का रहेगा height में, और width जो है आपकी 10 feet 11 inch का रहेगा, ताकि प्रोपर एक car अंदर जा सके, इसके बाद जो आप यहाँ पे yellow color में देख रहे हैं, अब यहाँ पे lights प्रोवाइड कर सकते हैं, अब last हम देखते हैं कि terrace और multi plan कैसे बनता है, जो कि अभी तक किसी ने information नहीं दिया है, यहाँ पर कोई भी यूट्यूपर वीडियो नहीं है, कि terrace plan और multi plan किस तरीके से define किये जाते हैं, तो हम यहाँ पे देखते हैं, मूम्टी प्लैन, reinforcement किस तरीके से provide होगा, तो जहाँ पर stair के साथा है, वो हमारा multi area होता है, जो कि आपके पर floor से above होता है, तो wastewater pipe अगर आप provide करना चाहते हैं, यहाँ करेंगे, ठीक है, terrace पर अगर आप बात करें, तो आपको RWP शो करने होंगे, अगर आप आगे भी construction करना चाहते हैं, आप पर floor पे, तो आपको इसकी जरूरत पड़ती, आपको pipe बाहर निकालने होते हैं, vent pipes, ठीक है, 8 mm dia bar के साथ आप reinforcement कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर load का कोई काम नहीं रहेगा, इसके बाद हम बात करें, यहाँ पर reinforcement slab की, तो आपका reinforcement slab इस तरीके से रहेगा, ठीक है, proper reinforcement यहाँ पर mention किया होगा, 12 mm dia का सरिया यूज किया है, जो आपका rebar होता है, 12 inch के gap पे आपको provide करना है, तो आप easily provide कर सकते हैं, इसके बाद electrical layout की बात करें, तो अगर यह portion आप पूरा open रखते हैं, तो भी आपको electrical layout mention करना होता है, कि यहाँ पर यह lights लगा सकते हैं, बाद में कभी इसको kitchen बनाना पड़े, तो आप यहाँ पर partition wall लगा के kitchen provide कर सकते हैं, ठीक है, इसके बाद हम wall की electrical layout की बात करें, तो यहाँ पर आपको switches provide करने पड़ेंगे, उसी के according जैसे आपने fan lights यूज किये हैं, उसी के according, balcony अगर आपका है, यह top पर terrace पर आपको जो दिख रहा है, projection दिख रहा है, तो हमने dotted में show किया हुए, ठीक है, terrace पर जो होगा water होगा, तो पूरा planning किस तरीके से होता है, terrace का, वो हमने यहाँ पर water layout के, plumbing layout के according, बताया हुआ है कि terrace जो RWP होगा, उसके through आपका rain water रहेगा, वो नीचे की तरफ चला जाएगा, और waste water pipe रहेगा, वो भी आपका RWP की तरफ से नीचे चला जाएगा, जो waste water pipe होता है, उसी के अंदर हम cut out प्रोवाइड करतेंगे, प्रोवाइड के अंदर, और इस condition में यह आपका water flow, MS तक चला जाएगा, man hall तक चला जाएगा, यह था हमारा terrace के लिए, अब मुम्ती के लिए हम देखें, तो हमने पहले ही provide किया था, यहाँ पर waste water pipe, यहाँ फिर RWP, rain water pipe, तो slope जो है वो आपका इस तरी, हमें provide करना पड़ेगा, flooring के time पे, tiles लगाने के time पे, तो गाईज यह था आज का वीडियो, कैसा लगा, comment section में जरूर बताएए, इसी के साथ हम जल्द मिलते हैं, next वीडियो में, वीडियो में देन साथ हमें, झाल झाल